नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24 Bihar छात्रवृत्ति योजना। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप पोर्टल नया लॉन्च किया गया है बिहार सरकार की ओर से। तो इसमें मैं आपको सारा कुछ डिटेल बताने वाला हूं। जहां पे आप देख पा रहे होंगे कि एकेडमिक ईयर जो दिखाया गया है वर्ष 2019-20, 2020-21 और 2021-22 के छात्रों को छात्रवृत्ति मिलनी है, SC ST और BC EBC छात्रों को। तो आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होता है SC ST के लिए। और वहीं अगर बात करें जो BC EBC है तो यहाँ पे आप देखेंगे इस पे क्लिक करके आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे फिलहाल जो बात करूँ तो BC EBC में अभी एक भी आवेदन आज नहीं हुआ है, क्योंकि पोर्टल जो है कल शाम को ही लॉन्च किया गया था। और वहीं SC ST में बात करें दोस्तों तो यहाँ पे 126 स्टूडेंट ने आवेदन कर दिया है। तो अगर आप भी आवेदन करना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, ठीक है। पूरा डिटेल अगर आप जानना चाहते हैं कि ये पैसा किसको कब कैसे मिलेगा तो यहाँ पे बता दूं, पैसा जो है आपको ऑनलाइन करने के एक महीने के अंदर आपको पैसा मिल जाएगा। अगर आपने वर्ष 2019-20 में मैट्रिक किया, इंटर किया, या 2020-21 में पास किया है, या 21-22 में पास किया है, तो जो जब भी आपने पास किया है तो इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। 3 साल का एक बार आवेदन हो रहा है, जिनका पहले पैसा नहीं मिला था उनको भी पैसा मिलेगा और जो इस वर्ष पास किए हैं उनको भी पैसा मिलेगा, ठीक है। तो वर्ष 2019-20, वर्ष 2020-21 और वर्ष 2021-22 वाले स्टूडेंट को ये पैसा मिलने वाला है। तो जैसे ही आप ऑनलाइन करेंगे आपको एक महीने के अंदर आपके बैंक अकाउंट में ये पैसा सारा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा बिहार सरकार की ओर से। तो फिलहाल जो डिटेल मैं आपको दिखाने वाला हूँ वीडियो में, तो पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो पूरा डिटेल देखिए दोस्तों, आपको biharhelp.in पे भी मिल जाती है और यहाँ पे लिंक भी आपको ऑनलाइन करने के लिए डायरेक्ट लिंक उपलब्ध करवाया गया है। biharhelp.in पे आएंगे और यहाँ पे देखिएगा तो सारी की सारी सूचनाएं, किसको पैसा कैसे मिलेगा, कैसे ऑनलाइन करना है, इस पे सारा कुछ यहाँ पे लिखा गया है। तो biharhelp.in पे आकर आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे आपको ऑनलाइन करने के लिए, तो यहाँ पे सारा कुछ बता दिया गया है, आप आकर यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और यहीं पे आप नीचे आएंगे तो देखिए ऑनलाइन अप्लाई के लिए क्लिक here पे क्लिक करके आप ऑनलाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही आप वेबसाइट पे आएंगे तो देखिए यहाँ पे अगर आप SC ST हैं तो इस पे क्लिक करेंगे, BC EBC है तो इस पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं SC ST वाले पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए ये रहा, मैं क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए वेबसाइट जो है थोड़ी सी स्लो है, तो जब तक ये खुलता है मैं आपको दूसरा डिटेल जो है जो अखबारों में आया था वो सब डिटेल भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फिलहाल ये वेबसाइट थोड़ी सी धीरे चल रही है तो इसे ओपन होने देते हैं। अब जो अखबार में आई थी मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ, उसके बाद देखेंगे तब तक वेबसाइट भी खुल जाएगी। बिहार में 3 साल के मैट्रिक पास विद्यार्थियों को मिलेगी छात्रवृत्ति। यहाँ पे देखेंगे बिहार के अनुसूचित जाति, जनजाति तथा पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग के लाखों छात्रों को पोस्ट मैट्रिक प्रवेशिकोत्तर छात्रवृत्ति योजना का लाभ लाभ व आसानी से मिल सकेगा। ठीक है, इसके लिए उन्हें नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर आवेदन करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। शिक्षा विभाग ने NIC की मदद से एक अपना ऑनलाइन पोर्टल तैयार कर लिया है। शुक्रवार को इसे लॉन्च करने के मौके पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि केंद्र सरकार के NSP portal पर आवेदन करने की निर्भरता के चलते यह योजना 3-4 साल से लटकी हुई थी, लंबित थी। तो इसी के कारण जो है गरीब तथा पिछड़े वर्ग के मेधावी छात्रों को छात्रवृत्ति के लिए इंतजार करना पड़ रहा था। अब जो है NIC द्वारा पोर्टल तैयार कर देने से यह इंतजार खत्म हो जाएगा। वर्ष 2019-20, 20-21, 21-22 3 साल की लंबी छात्रवृत्ति योजना के लिए एक साथ आवेदन किया जा सकेगा। गरीब घर के बच्चों को अब समय पर छात्रवृत्ति की राशि मिल पाएगी। अब यहीं पर देखिएगा जो वेबसाइट भी यहाँ पे दिखाया गया है कि www.pmsonline.bih.nic.in को आप डायरेक्टली भी ओपन करके देख सकते हैं। तो ये आपका हिंदुस्तान में छपा था। अब मैं थोड़ी सी आपको प्रभात खबर की भी डिटेल दिखा देता हूँ। ये प्रभात खबर में छपी थी। तो ये देखें, पोर्टल व ऐप लॉन्च, ऐसा करने वाला बिहार पहला राज्य। अब 12वीं के बाद गरीब छात्रों को समय पर छात्रवृत्ति के पैसे। तो यहाँ पर दिखाया गया है कि राज्य के अंतर्गत राज्य के आरक्षित वर्ग के गरीब विद्यार्थियों को 12वीं के बाद स्कॉलरशिप का लाभ तत्काल मिल सकेगा। इसके लिए शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी और SC/ST कल्याण मंत्री संतोष कुमार सुमन ने शुक्रवार को पोर्टल pmsonline.bih.nic पर मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। अभी विद्यार्थी को इस स्कॉलरशिप के आवेदन और उसके पैसे आने में कई साल लग जाते थे, लेकिन अब इस पोर्टल के जरिए छात्रों को कम समय में ही स्कॉलरशिप का लाभ मिल सकेगा। ऐसा करने वाला बिहार पहला राज्य होगा। लॉन्चिंग के मौके पर मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री रेणु देवी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मौजूद रही। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक इस पोर्टल के जरिए 12वीं से ऊपर की पढ़ाई करने वाले SC/ST, अति पिछड़ा वर्ग व पिछड़े वर्ग के सभी लाभुक विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप DBT के जरिए एक साथ दी जाएगी। NIC के सहयोग से शिक्षा विभाग के एक्सपर्ट द्वारा इस पोर्टल को तैयार किया गया है। शैक्षणिक वर्ष 18-19, 19-20, 20-21 एवं 21-22 की प्रवेशिकोत्तर स्कॉलरशिप की राशि एक साथ जारी की जाएगी। इस साल प्रवेशिकोत्तर स्कॉलरशिप के लाभुकों की संख्या 6 लाख से अधिक हो गई है। तो ये 28 तारीख को ही आपका अखबार में आया है, तो आप देख पाएंगे। अब चलिए देखते हैं वेबसाइट ओपन हुआ है कि नहीं। तो ये वेबसाइट अभी तक ओपन, हाँ ये देखिए ओपन हो चुका है। अब न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना है, यहाँ पे जो आप दिख पा रहे होंगे कि न्यू स्टूडेंट के लिए यहाँ पे क्लिक करना है, और अगर पहले से रजिस्टर्ड है तो log in for already registered student पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं नया वाले पे क्लिक कर लेता हूँ, log in new student registration पे क्लिक करते हैं। अब ये वेबसाइट थोड़ी सी देर से खुलती है तो इंतज़ार करना होगा।
तो ये रहा, देखिए वेबसाइट खुल चुकी है। ये थोड़ा देर लगता है, कम से कम 10 मिनट टाइम लेता है खुलने में। अभी नया वेबसाइट है इसलिए थोड़ा देर हो रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए आपको कितने स्टेप में फाइनल करना है अपना फॉर्म को। सबसे पहले स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद दूसरे में आपको पर्सनल डिटेल और बैंक डिटेल भरना है, उसके बाद तीसरे में है अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पे क्लिक करके आपको अप्लाई करना है, और उसके बाद चौथे स्टेप जो है अपलोड डॉक्यूमेंट, जो आपका डॉक्यूमेंट और फोटो वगैरह है उसे अपलोड करना है चौथे स्टेप में, और पांचवें स्टेप में आपको लास्ट में फाइनलाइज करना है। तो यहाँ पे 5 स्टेप में आपको फॉर्म कंप्लीट करनी है। तो यहाँ पे आएंगे तो देखिए चेक बॉक्स दिखाया गया है यहाँ पे कि मैंने पंजीकरण के लिए दिशा निर्देशों को पढ़ लिया और समझ लिया है, तो यहाँ पे टिक कर देंगे। अब नीचे दिया गया है यदि एक से अधिक आवेदन भरे हुए पाए जाते हैं तो मेरे सभी आवेदन अस्वीकार कर दिए जाने योग्य हैं। तो यहाँ पे मैं दोनों पे टिक कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे कंटिन्यू बटन दिखाई दे रही है, कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे और थोड़ा फिर से इंतजार करना होगा। तो यहाँ पे देखिए अब OTP यहाँ पे आपसे मांगा जाएगा। अगर मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे स्टूडेंट का नाम भरना है, जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, SC ST जो भी मेल फीमेल जो भी है उसे सेलेक्ट कर लें। आधार नंबर यहाँ पे भरना है। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ आधार कार्ड में जो नाम है वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद जन्म तिथि यहाँ पे डालनी है और वेरीफाई पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। वेरीफाई पे क्लिक करेंगे आपको एक OTP मिलेगा। चलिए देखते हैं। तो सारा डिटेल यहाँ पे फिल करने के बाद देखिए यहाँ पे वेरीफाई आधार पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आपका जो है आधार कार्ड वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाइड होने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और जनरेट OTP पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेते हैं, जनरेट OTP करेंगे और उसके बाद ईमेल आईडी पे ईमेल आईडी डालेंगे और जनरेट OTP पे क्लिक करेंगे। तो दोनों का OTP डालना होगा। उसके बाद आपको पासवर्ड बनाना है, ठीक है, कंफर्म पासवर्ड बनाना है। पहला यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे, 8 अंकों का पासवर्ड आप बना लीजिएगा यहाँ पे, और यहाँ पे मिक्स पासवर्ड बनाकर ये कैप्चा डालना है, ठीक है। कैप्चा डालने के बाद यहाँ पे कैप्चा डालने के बाद जो है प्रीव्यू बिफोर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आप अपना प्रीव्यू देख लीजिएगा कि आपका डेटा जो है सही रूप से भरा हुआ है कि नहीं भरा हुआ है। अगर गलत रहे तो उसे सुधार लीजिए। उसके बाद जो है सबमिट का ऑप्शन आएगा। चलिए इतना करके देखते हैं। तो अब जो है दोस्तों यहाँ पे OTP आ चुकी है। अब दोनों में OTP पहले फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोनों OTP fill कर दिया गया है। अब वेरीफाई कर लेंगे OTP को, ठीक है। यहाँ पे मोबाइल वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पे ईमेल आईडी को भी वेरीफाई कर लेते हैं OTP वाला। तो यहाँ पे OTP मैंने वेरीफाई कर लिया है। अब यहाँ पे पासवर्ड डालना है, ठीक है। यहाँ पे अपना पासवर्ड बनाना है। किस टाइप का पासवर्ड बनाना है मैं आपको दिखा देता हूँ। आप इस तरीके का पासवर्ड बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो ये पासवर्ड आपको दिखाई दे रही है study24@, तो इसी प्रकार से आप भी बना सकते हैं। पहला आपको कैपिटल में डालना है, उसके बाद स्मॉल में डालना है, 1-2 नंबर डाल दीजिए, उसके बाद ये स्पेशल कैरेक्टर कुछ भी डाल दीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड बना लीजिएगा, कम से कम 8 अंकों का। अब चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने देख सकते हैं यहाँ पे पासवर्ड भी मैंने फिल कर दिया है और ये कैप्चा भी यहाँ पे मैंने फिल कर दिया है। प्रीव्यू बिफोर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको आपका प्रीव्यू दिखा देगा, ठीक है, पूरा डिटेल दिखा देगा। देखने के बाद यहाँ पे अगर सब कुछ ठीक है तो यहाँ पे रजिस्टर here पे क्लिक कर लेना है, तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको ये मैसेज मिल जाता है कि your registration process have been success, और यहाँ पे आपको आपका यूजर आईडी दिखा देगा, पासवर्ड यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। पासवर्ड देखने के बाद यहाँ नीचे आएंगे तो प्रिंट भी कर सकते हैं, इसको प्रिंट करके रख लीजिएगा, आगे भविष्य में ये काम आने वाला है, ठीक है। तो इसको प्रिंट आउट करके रख लीजिएगा और साइबर कैफे वाले भी ध्यान दें कि वो लोग भी प्रिंट करके अपने ग्राहक को जरूर दें। तो यहाँ पे प्रिंट कंटिन्यू प्रिंट पे क्लिक करके ऐसे प्रिंट कर ले। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको अब आपसे फिर से लॉगिन करने के लिए कहेगा, तो जो यूजर आईडी आपको प्राप्त हुआ है वो यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे डालने के बाद यूजर आईडी डालने के बाद यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे, ये कैप्चा यहाँ पे डाल के लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको इस तरीके का डिटेल दिखाई देगा, you have not applied for scholarship in any academic year, यानी आपने अभी तक कोई भी एकेडमिक ईयर में कोई भी आवेदन नहीं किया है। तो आवेदन करने के लिए देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि update personal and bank detail, और उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो भी अपलोड करना है। तो सबसे पहले हम लोग फ़ोटो अपलोड नहीं करेंगे, यहाँ पे update personal and bank detail पे क्लिक करके इसे फिल करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए ये ओपन होता है, तो इस तरीके का आपका फॉर्म खुलता है। यहाँ पे सबसे पहले आपका नाम दिखाई देगा, यहाँ पे फादर नेम आपको भरना है, ठीक है, यहाँ पे मदर नेम भरना है, और यहाँ पे आएंगे तो अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे मैं SC कर लेता हूँ। और आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो आपसे यहाँ पे दिव्यांग है कि नहीं, तो यस नो पे क्लिक कर लेंगे, तो यहाँ पे नो ही रहने दूंगा। अब नीचे आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे अब यहाँ पे एड्रेस एंड कम्युनिकेशन डिटेल भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मोबाइल नंबर तो आपका ऑलरेडी दिखाई देगा और ईमेल आईडी और स्टेट आपका कौन सा, बिहार सा बिहार दिखाई देगा। और यहाँ पे होम डिस्ट्रिक्ट आपसे सेलेक्ट करने को कहेगा, तो आपका जो ज़िला है उसे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका ज़िला है उसे सेलेक्ट कर ले। और यहाँ पे आप अपना पूरा एड्रेस भर दीजिएगा और यहाँ पे आप अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका ब्लॉक है उसे सेलेक्ट कर लें। और यहाँ पे आप अपना पिन कोड डाल लेंगे, ठीक है। पिन कोड डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं पूरा एड्रेस आपको भरना है। अगर आपका एड्रेस परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो यहाँ पे क्लिक करके आप इसे भर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे देखिए भर देता हूँ, ये मैंने भरा। अब देखिए यहाँ पे मैं सेम टू पे क्लिक कर लेता हूँ, तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो जाता है, ठीक है। तो ये आप अपना पूरा भर लीजिएगा, गांव, ग्राम, ग्राम पोस्ट वगैरह जो है वो सारा कुछ भरने के बाद नीचे आएंगे।
नीचे में जो देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपसे आपका बैंक डिटेल पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपना IFSC code डालेंगे, जो भी आपका IFSC code है वो डाल देंगे, ठीक है। डालने के बाद यहाँ पे आप अपना बैंक का नाम सेलेक्ट करेंगे, जो भी बैंक आपका है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो और उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डालेंगे, फिर दोबारा से यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे और अपडेट पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आपको मैसेज मिल जाएगा कि स्टूडेंट डिटेल अपडेट सक्सेसफुली। अब ओके बटन पे क्लिक कर लेंगे। पर्सनल डिटेल और बैंक डिटेल भरने के बाद यहाँ पे अपलोड फोटो पे क्लिक करके आप अपना फोटो जो है अपलोड कर लेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं और ये देखिए आपके सामने इस तरीके का खुलेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, 50 KB से कम का फोटो अपलोड कर देना है चूज करके, ठीक है। तो जो भी आपका फोटो है पासपोर्ट साइज फोटो, वो यहाँ पे अपलोड कर लेना है। चलिए मैं कर देता हूँ। देखिए ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब सेव फोटो पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे जो है आपका फोटो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। देखिए ये फोटो आ चुका है। अब जो है आप बैक बटन पे क्लिक करेंगे और अप्लाई पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे बैक बटन है तो बैक बटन पे या होम बटन पे जाके देखिए, चलिए गो टू होम कर लेते हैं। यहाँ पे गो टू होम करते हैं तो यहाँ पे आपका जो है डैशबोर्ड खुलेगा इस तरीके का। अब यहाँ पे अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कर लेते हैं तो ये रहा आपके सामने इस तरीके का खुलता है। अब जो है आप अपने एकेडमिक ईयर का पूरा जो आपने पढ़ाई की है, जहां से आप आवेदन करना चाहते हैं जिस स्कॉलरशिप के लिए, उसका डिटेल यहाँ पे सारा कुछ भरना है। तो ये सब स्टूडेंट का अलग अलग होता है, तो आप अपने हिसाब से भरिएगा। अगर आपको समझ में नहीं आती है तो आप साइबर कैफे में जाके भर लीजिएगा, ठीक है। भरने के बाद लास्ट में आपको जो सेव बटन दिखाई दे रही है, सेव बटन पर क्लिक कर लेना है। देखिए दो चार चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि आपको सबसे पहले फ्रेश या रिन्यूअल पे के लिए क्लिक करना है। तो यहाँ पे फ्रेश पे मैं क्लिक कर देता हूँ, हो चुका है। और यहाँ पे एकेडमिक ईयर आपको सेलेक्ट कर लेना है। आप 2021-22 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या 2020-21 के लिए या 2019-20 के लिए, तो यहाँ पे जो भी करना चाहते हैं वो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जो भी आपका स्टेट है वो सेलेक्ट कर लेना है। चलिए बिहार कर देते हैं। अब यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपसे पूछा जा रहा है तो डिस्ट्रिक्ट आप अपना सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है उसे सेलेक्ट कर लें। और करने के बाद अब यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस का नाम पूछ रहा है, कहाँ से आपने पढ़ाई की थी, जिसके लिए आप आवेदन करना चाहते हैं, जिस छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करना चाहते हैं उस स्कूल कॉलेज का नाम यहाँ पे दिखाई देगा आपको। यहाँ पे सर्च करके आप खोज लीजिएगा। खोजने के बाद जो भी है वो यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। डालने के बाद और यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे कोर्स नेम आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। जो भी कोर्स था उसे यहाँ पे डाल देंगे। ये देखिए यहाँ पे जो है आपका इंस्टीट्यूशन का नाम डालने के बाद यहाँ पे आप अपना कोर्स सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने यहाँ से आर्ट्स में इंटरमीडिएट किया है या साइंस में इंटरमीडिएट किया है या कॉमर्स में इंटरमीडिएट किया है, जो भी किया है उसे यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। डालने के बाद यहाँ पे आपसे आपका पूरा डिटेल यहाँ पे और भी कुछ है जो भरना है, देख सकते हैं। पूरा इंस्टीट्यूशन का एड्रेस यहाँ पे भरना है, कॉलेज कंपलसरी फीस जो है आपको दिखाया गया है यहाँ पे, जो भी है वो यहाँ पे डालना है। और यहाँ पे स्टूडेंट एडमिशन रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे भरना है, एनरोलमेंट नंबर भरना है, एनरोलमेंट यानी रजिस्ट्रेशन आपका किस वर्ष हुआ था वो डालना है, कोर्स सेशन आपका क्या था 20-21 जो भी था वो डालें, और सेलेक्ट प्रेजेंट ईयर आपका कौन सा है वो डाल देंगे, ठीक है, कौन से ईयर में है वो डालिएगा, या आपका फाइनल हो गया तो यहाँ पे थर्ड कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो क्लास सेक्शन जो था आपका वो भरेंगे, कॉलेज कंपलसरी फीस कितनी लगी थी वो डिटेल भरना है, और स्टे इंस्टीट्यूशन हॉस्टल में अगर आप रहते थे तो यहाँ पे येस नो करेंगे, ठीक है। जो भी अगर आप हॉस्टल में रहते थे तो येस करेंगे, अगर नहीं कर रहते हैं हॉस्टल में तो यहाँ पे नो करेंगे। नो करने के बाद यहाँ पे qualified last year exam, तो यहाँ पे जो आपने लास्ट सबसे पहले लास्ट में एग्जाम जो दिया है तो हाँ या ना पास किया है कि नहीं, तो यहाँ पे येस करेंगे, ठीक है। अगर पास कर लिया है तो येस करेंगे, ना करेंगे, जो भी है वह यहाँ पे करने के बाद और ये जो है आपका सेव बटन पे क्लिक कर लेंगे। सेव बटन पे क्लिक करके फिर आपका जो है आवेदन ये आपका जो है कंप्लीट हो जाता है। तो इस प्रकार से आपको आवेदन करना होता है, ठीक है। इसके आगे अभी जो है पोर्टल और भी लंबा चलने वाला है, क्योंकि इसके आगे का जो फॉर्म है वो अभी बिहार सरकार की ओर से तैयार नहीं किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आगे चलकर अभी और भी डिटेल जो है वो भरने को मिलेगा। उसके बाद लास्ट में सबमिट करेंगे, प्रिंट आउट रख लेंगे, और जब आपका वेरिफिकेशन पूरा हो जाएगा तो एक महीने के अंदर जो है आवेदन करने के एक महीने के अंदर आपका पैसा वापस आपके अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आवेदन करना है। जानकारी आपको उम्मीद करता हूँ पूरी हुई होगी, क्योंकि इसके आगे कुछ दिखा नहीं रहा है तो मैं आपको दिखा भी नहीं पा रहा हूँ। तो इस प्रकार से आवेदन करना है। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ और जानकारी प्राप्त होगी तो मैं आपके लिए फिर से वीडियो लेकर आऊँगा, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो मिलता रहे। चलिए मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।